Hello friends, welcome to morning coffee with prdfact। तो आज की जो हम बात करेंगे डे ट्वेंटी के, ठीक है फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे डे ट्वेंटी। तो डे ट्वेंटी की हमारी वोकैब है, पहला है बलून, ठीक है, ये होता है गुब्बारा, ठीक है फ्रेंड्स, नाउन है। सेकंड है बनाना, ये तो केला है, सभी जानते हैं, ठीक है। फिर हो गया बैंड, नाउन है, ठीक है। बैंड देखिए इसका मतलब होता है बांधना, बांधना, ठीक है, बांधना कहते हैं, किसी केस में हम इसको घुमाओ भी कहते हैं, मुड़ाओ, ठीक है, घुमा हुआ, ठीक है, बैंड। और बैंडेज, देखो बैंडेज भी बांधते हैं ना, जब आपके फिंगर में, सपोज आपके फिंगर में क्या है, आपकी फिंगर में चोट आई है, ठीक है, तो आप क्या करते हो, बैंडेज को यहाँ रैप करते हो, ठीक है। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो ये क्या है, तो ये भी बैंडेज वही चीजें हैं, बैंड से ये बना है, ठीक है। फिर बात बैंक, बैंक, बैंक ही है, ठीक है, इसको कुछ कहने की ज़रूरत है नहीं। बैंक अकाउंट यानी कि बैंक का खाता, बैंकिंग हो गया यानी कि बैंक की जो प्रक्रिया होती है उसे बैंकिंग कहेंगे। ये बार वही है जो मैं लास्ट वीडियो में कहा था, ठीक है, जैसे आपका बियर बार हुआ, ठीक है, आपका डांस बार हुआ, ये सारे उस तरह की चीज़ें, यानी कि इंटरटेनिंग, इंटरटेनिंग प्लेस कह सकते हैं, इंटरटेनिंग प्लेस, ठीक है फ्रेंड्स। और बारबेक्यूज, बारबेक्यू देखो नाउन भी है, बॉ भी है, ठीक है, बारबी देखो एक्चुअली ये वर्ड आया कहाँ से मैं आपको बताऊँ। देखो बार है, अगर आप किसी बार में जाओगे, सपोज आप बियर पी रहे हो, ठीक है, आप किसी बार में गए, आपने बियर की बोतल ले ली, ठीक है। अब हुआ क्या फ्रेंड्स, आपने बियर ले ली, अब आप चाहोगे कि यार इस बियर के साथ मुझे क्या बोलते हैं, न, कुछ मीट भी खाना है। अब वो मीट, सूखा मीट सपोज आपने मंगवाया, तो यहाँ पे जो इसके वो बने रहते हैं ना इस तरह के, ठीक है, इसमें जाली सी बनी रहती है और उसके ऊपर जो भुनने की जगह होती है जिसके ऊपर उसे भुना जाता है, रख के भुना जाता है, उसको बारबेक्यूज बोलते हैं, ठीक है। और ये वर्ड काहे के लिए यूज होता है, देखो ये अक्सर लोग जब पिकनिक जाते हैं बाहर तो इस तरह से डंडियाँ कुछ भी इस तरह से लगा के उसके ऊपर पकाते हैं, ठीक है, वहीं से ये वर्ड आया और इसीलिए इसके सिनोनिम, बारबेक्यू के सिनोनिम क्या बने, पिकनिक भी बना, क्योंकि पिकनिक में लोग जाते हैं तो ऐसा करते हैं, ठीक है, पिकनिक इसका एक सिनोनिम बना, ठीक है फ्रेंड्स, बारबेक्यू का, या आउटिंग कह लो, आउटिंग, आउटिंग मीन्स जब आप आउट घर के बाहर जाके बनाते हो, ठीक है, तो आउटिंग, पिकनिक, ये भी इसके क्या बने, बारबेक्यू के आ, सिनोनिम बन गए, ठीक है। ये नाउन भी है, वर्ब भी है। और इसका एक ध्यान रखें, इसका मतलब, इसका जो मीनिंग है, ठीक है, बारबेक्यू का जो मीनिंग है, ठीक है, वो आउटिंग हो गया, पिकनिक हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। और मैंने कह दिया कि आया किस तरह से, इसका एक्चुअली ये भी मतलब होता है कि जिसके ऊपर आप कोई चीज़ सुखाते हो या आ, जैसे मीट हो गया, ठीक है, मीट क्या रखोगे आप, इसके ऊपर आपने मीट रखा तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, मीट को पका रहे हो इसके ऊपर, ठीक है, वो बारबेक्यू है। बेसबॉल पता है आपको एक गेम है, ठीक है ना। अब बात करते हैं चैलेंजिंग वोकैब की। इसका फर्स्ट हमारे पास वर्ड है सेग्रीगेट। सेग्रीगेट का मतलब होता है दोस्तों अलग, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज बताऊं, अलग करना या अलग, ठीक है, नाउन होगा तो अलगाव इसका मतलब होगा और वर्ब होगी तो अलग, ठीक है, सेग्रीगेशन हो जाएगा नाउन, एडजेक्टिव और नाउन, ठीक है, सेग्रीगेट हो गया अलग करना। मैं आपको बताऊं, एक गेट है, एक गेट है, ठीक है, तो गेट के दो पार्ट होते हैं, तो आपने बोला सेग्रीगेट, एक गेट को क्या करो, सिरका लो, ठीक है, सिरका लो यानी कि एक तरफ कर लो, हटा लो, ठीक है, तो अलग कर रहे हो आप, तो अलग करना, ठीक है, इससे आपका सेपरेट, सेपरेट इसी से बना है फ्रेंड्स, क्या सेपरेट भी इसी का सिनोनिम है, ठीक है, सेग्रीगेट का। बात करते हैं सेरेनिटी, इस वर्ड को आप थोड़ा सा एक बार खुद से बताइए, सेरेनिटी आपको क्या लगेगा, शांति, आपको शांति सी महसूस होगी, शांति मतलब पीस, पीसफुलनेस, पीसफुलनेस, ठीक है फ्रेंड्स, पीसफुलनेस आपको आएगी, शांति, सेरेनिटी होता है आपका, पीसफुलनेस हो गया, ठीक है, आप इसको कह सकते हो कामनेस कह सकते हो, ठीक है, ये इसके सिनोनिम्स है फ्रेंड। और एक चीज़ आप इसको इस तरह से भी यूज़ कर सकते हो सेरेनिटी। देखो हम जब मंदिर है, देखो होली प्लेस होता है ना, होली प्लेस, तो होली प्लेस में हम इसको क्या होता है अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। होली प्लेस में जो भी चीज़ें होती है वो सेरेनिटी से काफ़ी क्लोज होगी। जैसे शांति, हाँ पीसफुलनेस होती है होली प्लेस में, कामनेस वहाँ शांति होती है, बिल्कुल ये दो चीज़ें तो कॉमन है। जैसे प्योरिटी है, प्योरिटी भी वहाँ पे होती है। आप सीधा देखिए होली प्लेस में जो जो चीज़ें होती है वो सेरेनिटी को काफ़ी क्लोज से वो होगा, प्योरिटी हो गया, क्लैरिटी हो गया, क्लैरिटी हो गया, ठीक है फ्रेंड्स, क्लैरिटी हो गया, ठीक है। तो ये क्या है, सेरेनिटी के सिनोनिम्स है। क्या है, सेरेनिटी के सिनोनिम है, शांति, पीसफुलनेस, कामनेस, ठीक है, प्योरिटी, ये सब, ठीक है। और सर्फडोम, सर्फडोम होता है मतलब दोस्तों सैलरी, क्या होता है सर्फडोम होता है, सॉरी स्लेव, स्लेवरी, स्लेवरी, ठीक है, स्लेवरी होता है सर्फडोम, ठीक है। जब हम किसी से, जैसे लेबरर हो गया, लेबरर जो लेबर होती है ना, जो काम करने वाले, उनसे रिलेटेड है ये वर्ड सर्फडोम, ठीक है, लेबर से संबंधित। और कार्निवल, ठीक है, कार्निवल, तो कार्निवल एक चीज मैं बताऊं आपको, आप इससे ना आप कंफ्यूज हो, एक होता है कार्निवोर, कार्निवोर, ये फ्रेंड्स अलग है, इसको हम बोलते हैं मासा, मांसाहारी, मांसाहारी मतलब जो मांस खाता हो, ठीक है, नॉन वेजिटेरियन, ठीक है, ये होता है कार्निवोर, ठीक है, जो ऐसे पक्षी होते हैं जो मांस खाते हैं, वो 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 ये चीज है, ठीक है।
कार्निवोर, बट मैं बात कर रहा हूँ कार्निवल, यहाँ पे वल है, वी ए एल है, ये कार्निवोर है, यहाँ पे आ रही है। तो कार्निवल होता है, ये होता है उत्सव, उत्सव, ठीक है, ये उत्सव होता है, यानी कि क्या होता है, आनंदोत्सव। आनंद उत्सव मतलब ऐसा उत्सव जहाँ पे आ, मजा आए, यानी कि जुबिलेशन। जुबिलेशन मैं आपको ये वर्ड पहले भी बता चुका हूँ कि जुबिलेशन होता है आनंद, यानी कि खुशी, ठीक है, जुबिलेशन, ठीक है। जुबिन के सॉन्ग सुन लो, जुबिलेशन आपको आनंद आएगा, ठीक है, तो वो वहीं से ध्यान रखो जुबिलेशन, ठीक है, जुबिलेशन इनके जुबिन के सॉन्ग सुन रहे हो तो आपको आनंद आएगा, तो वहीं से याद रखो जुबिलेशन होता है उत्सव, यानी कि कार्निवल क्या एक उत्सव है, कैसा उत्सव, जहाँ पे इंटरटेनिंग यानी कि जुबिलेशन है, ठीक है, जहाँ पे हम ये ऐसे याद रखो, ये कार्निवोर अलग है, इसके साथ इसको मिक्स ना करें, ठीक है फ्रेंड्स। और लास्ट है हमारा कार्टोग्राफी। कार्टोग्राफी, कार्टोग्राफी का मतलब, ग्राफी मतलब दोस्तों होती है आपकी चित्रकला, ग्राफी होता है चित्र करना, किसी चीज को भी लेख करना, किसी चीज का एक अच्छे तरह चित्रण करना, ठीक है, ग्राफी होगी। कार्टोग्राफी होती है आपका मानचित्र, क्या होता है, मैपिंग, जो आप मैप बनाते हो ना, मैप करना, मैपिंग करना, मैप होता है ना हमारे पास, वो कार्टोग्राफी होता है, इनकी मानचित्र, मानचित्र बनाना या मानचित्र की कला, ठीक है, उसको बोलते हैं कार्टोग्राफी, ठीक है, ये याद रखो कार्टोग्राफी, ठीक है, ग्राफी चित्रण हो गया और कार्टो ये आपका हो गया मानचित्र। तो यानी कि जो उसकी जो कार्टोग्राफी होगी, जो स्टडी होगी ना, study of, study of map is called cartography, ठीक है, आप ऐसे याद करें। ये थे आज के वोकैब, इसी के साथ आ, ये सेशन होता है फिनिश। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे में। और फ्रेंड्स अगर आपने वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जाके सब लिंक दिए हुए हैं, वहाँ पे जाके उन्हें प्लीज़ देख लें, कोई वीडियो मिस ना करें। अगर आपने काफ़ी दिनों से छूटी है वीडियो आपकी तो प्लीज़ एक दिन में दो दो तीन तीन वीडियो देख के आप हमें कवर कर सकते हैं, हम तक पहुँच जाएंगे। और फिर उसके बाद आप डेली स्किप ना करें, आप डेली दस मिनट आप दे सकते हैं, सात आठ नौ दस, दस मिनट से ज़्यादा वीडियो नहीं रहती है, सात आठ मिनट की वीडियो रहती है, आप इतना देख सकते हैं, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। और आपको बहुत सारे वर्ड ऐसे हो गए जिसके लिए आपको रिवीजन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको वैसे ही मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वोकैब में, तो प्लीज़ आप नोट डाउन करें सभी वोकैब को, ठीक है। Thank you so much.